नमस्कार, आपके साथ मैं हूं Sakshi joshi. सत्यमेव जयते में आज जरा जनरल V k singh के बारे में कुछ बता दिया जाए। दो तरह की हेडलाइन आप देखिएगा। एक हेडलाइन कहती है former army chief general V K Singh endorses parliament घेराव कॉल, यानी वो इस बात को एंडोर्स करते हैं कि पार्लियामेंट का घेराव करना चाहिए। और दूसरी हेडलाइन देखिए, दूसरी हेडलाइन ऐसी कहती है कि जनरल V k singh कह रहे हैं कि ये जो प्रदर्शन कर रहे हैं ये तो किसान ही नहीं लग रहे। <laughs> फर्क सिर्फ इतना है कि पहले वाली जो हेडलाइन मैंने आपको बताई वो 2012 की है, जब केंद्र में यूपीए की सरकार थी, और दूसरी वाली जो हेडलाइन मैंने आपको दिखाई है वो 2020 अभी की है, जब ये खुद यूनियन मिनिस्टर हैं। उस वक्त ये कह रहे थे कि पार्लियामेंट का घेराव करना चाहिए। इनका तो समर्थन अन्ना हजारे भी कर रहे थे। अन्ना हजारे हाजिर हो, किसी ने देखा अन्ना हजारे को, जो उस समय बहुत दिखाई देते थे, अब वो दिखाई नहीं देते। और इन्होंने गन्ना किसानों के लिए कि रंगराजन कमेटी में जो सिफारिशें हैं, V k singh कह रहे थे कि भैया रंगराजन कमेटी में जो सिफारिशें हैं ये बिल्कुल नहीं मानी जाएंगी, इनको हटा देना चाहिए। लेकिन उस वक्त की मनमोहन सिंह सरकार ने इनको एंटी नेशनल नहीं कहा था, किसान ही माना था। जनरल V k singh को भी तरह तरह के शब्दों से सम्मानित नहीं किया गया था। और ये भी किसी ने नहीं कहा था कि इनके आने वाले समय में कुछ पॉलिटिकल एम्बिशंस हो सकते हैं, बिल्कुल, क्योंकि यूनियन मिनिस्टर तो बाद में बन गए, उन्होंने बाद में बीजेपी ज्वाइन कर ली। लेकिन आज जब ये यूनियन मिनिस्टर हैं तो आज ये कहते हैं ये तो ये तो किसान ही नहीं दिख रहे हैं। अब इनका मजाक तो खैर बन ही रहा है अपने शब्दों से, लेकिन आम आदमी पार्टी ने इनसे पूछ लिया तो आपको क्या लगता है कि हल और बैल लेकर आए क्या आपके सामने किसान दिखने के लिए? और अब ये कहते हैं कि besides opposition people who get commission are behind it. एक बार फिर सुनिए, besides opposition people who get commission are behind it. किसकी बात कर रहे हैं जनरल V k singh? अपने हिसाब से आप तय करेंगे कौन किसान है। अब किसानों के कपड़े देखकर आप ये तय करेंगे, किसानों की भाषा देखकर, किसानों के हाव भाव देखकर, किसान क्या खाता है, क्या बोलता है, कैसे रहता है, उसका रहन सहन देखकर भी अब आप डिसाइड करने लगेंगे कि किसान है कि नहीं है। मतलब जब तक आपका अपना मतलब था तब तक तो पार्लियामेंट का घेराव भी कर देना चाहिए था। इन्होंने उस वक्त आपको पता है एक महीने की अल्टीमेटम कॉल दे दी थी कि एक महीने के अंदर अंदर वापस लीजिए इसको, वरना फिर हम पार्लियामेंट का घेराव करेंगे। वो सब कुछ जायज था। लेकिन आज अगर किसान ऐसा कुछ करना चाहते हैं तो तरह तरह के नामों से उन्हें पुकारा जाता है। ये है असलियत। तो दरअसल जब आप आंदोलन सिर्फ जस्टिन ट्रूडो की बात नहीं, जस्टिन ट्रूडो ने कुछ कहा तो भक्त प्रजाति जो है वो कहने लग जाती कि देखिए वहां पे बहुत सारे पंजाबी हैं इसीलिए वो कर रहे हैं। अरे भैया पंजाबी हैं ठीक है, पंजाबियों के बारे में सोच तो रहे हैं, यहाँ तो भारतीय है हंड्रेड परसेंट, भारतीयों के बारे में भी नहीं सोच रहे आप।
सोच लीजिए ना, जब तक आप अपोजिशन में थे, जब तक आप विपक्ष में थे, तब तक आपको बड़ा फर्क पड़ता था। तब तक आपको किसानों के, गन्ना किसानों के हक, एमएसपी, रंगराजन कमेटी में क्या है, सब चीजों से बहुत फर्क पड़ता था। तब तो आप सिर्फ और सिर्फ अपने पॉलिटिकल एम्बिशंस देख रहे थे। ये क्यों ना कहें हम, mister union minister general V K Singh, आज आपको किसानों का दर्द नहीं दिखाई देता है? हमें दिखाई देता है सर, हमें तब भी दिखता था जब आप दिखाने की कोशिश करते थे, और जब आप आंखों पर पर्दा डालने की कोशिश कर रहे हैं, हम तो तब भी देखेंगे। और किसानों का दर्द ही नहीं, किसानों की मांग आपके कानों तक जरूर पहुंचाएंगे। कितने भी हथकंडे अपना लीजिए, किसान की आवाज तो नहीं दबने देंगे सर।